नमस्कार जै भीव नमो गुद्धाए साथियो देश में लोगसभा के चुनाव बहुत जल्दी संभावित हैं अधिसूचना किसी दिन भी जारी हो सकती है लेकिन अधिसूचना जारी करने में सरकार की तरफ से बिलंब होता जा रहा है और सरकार रोज नए नए हदकंडे नए नए तरीके अक्तियार कर रही है दो दिन पहले ही सुप्रीम कोट द्वारा इलेक्टोलर्ड बांड पर SBI को जो फटकार लगाई है और SBI के चेर्मेन के कानों में जू तक नहीं रेंग रही इसके अतिरिक्त चुनावायोग के बिरुद्ध चुनाव की निस्पक्षता के लिए चुनाव की निस्पक्षता पर सुप्रीम कोट में कई आचिकाएं पेंडिंग हैं कि आचिकाएं सोशल मीडिया द्वारा या भारत के बुद्धिजीवी तमाम नागरिकें द्वारा इवियम के इवियम पर प्रस्ण चिन लगाया गया है यहां तक की पूरी देश की जनता इवियम के बिरुद्ध आंदोलन रत है इवियम या निस्पक्ष चुनाओ पर प्रस्ण चिन लगे हुए हैं और इन सब के बावजूद कल यानि 12 मार्च को देश में नागरिक्ता संसोधन कानून को लागू कर दिया गया है यह सब हो रहा है किसी भी संस्था चाहे SBI हो चाहे चुनाओ योग हो चाहे सुप्रीम कोट हो किसी पर कोई फर्क नहीं पड़ रहा यह सब सरकार के का हात है इसमें सरकार के दबाव में सब लोग डरे हुए हैं कोई निर्णय नहीं हो पा रहा है तो चुनाओ कैसे होगा चुनाओ भी अगर होगा तो सरकार की मन्सा पे होगा सरकार जैसा चाहेगी वह ऐसा चुनाओ होगा यह बड़ी बिडमना है देश में संबिधान लागू है संबिधान के अनुसार सभी संस्थाएं चैव चुनाओ आयोग हो सरोच नैले हो सब अपने अपने निर्णय लेने के लिए सुतंत्र है सरकार का कोई नियंतर नहीं होना चाहिए लेकिन इन संस्थाओं पर सरकार का नियंतर लगातार जारी है चुनाओ नजदीक है चुनाओ की घोषणा होने वाली है और नागरिक्ता संसोधन कानून लागू करके बांगला देश, पाकिस्तान, वर्मा, भूटान या आसपास के देशों में जो भारत के लोग रह रहे हैं उनको भारत की नागरिक्ता देने के लिए भारत ने ये कानून लागू किया है एक अनुमान के अनुसार पचास लाग से ज़्यादा लोगों को नागरिक्ता दे दी जाएगी और ये नागरिक्ता आनलाइन एक दिन में लगातार जो अपलाई कर देगा एक दिन दो दिन आनलाइन ये सुरू कर दी गई है पहले से वेल प्लांड है और उनको चुनाओ के समय नामांकन से दस दिन पूर अगर कोई चुनाओ आयोग में अपना मतदाता काड बनवाना चाहे अपना नामदर्ज कराना चाहे तो नामांकन के दस दिन पूर अपलाई करना होता है उसका भी नाम जोड़ा जाएगा तो अभी तो नोटिफिकेशन ही नहीं हुआ अभी तो नामांकन के बहुत दिन है तब तक 50 लाग से अधिक लोगों को नागरिक्ता दे कर और उनको मताधिकार का अधिकार दे दिया जाएगा ये सरकार की मंसा किस तरह से संबिधान और लोग तंत्र को तहस नहस करने पर लगी हुई है अब तो भारत में लग रहा है है चुनाओ से पहले इतना वर्चस्थ सरकार का इतनी ताना साही इतना मनमानापन और ये इसलिए है कि इस सरकार को भरोसा है कि हम पुने दो हजार चौबिस में भी चार सो पार का जो नारा दिया जा रहा है अब वो उनके ओर कान्फिडेंस और ओर कान्फिडेंस ही नहीं अगर उनके पास एबियम है तो चार सो पार क्या पान सो पार भी हो सकता है तो ये जो कान्फिडेंस है ये जीत का जो दावा है और चुनाओं से पहले ही इस तरह की सरकार की अधिनायक वाद ताना साही चल रही है तो चुनाओं के बाद क्या होगा चुनाओं के बाद तो चार सो पार का अर्फ भारती जन्ता पार्टी के सांसर द्वारा इस पस्ट रूप से कहलवाया गया सरकार के द्वारा उनकी मनसा जाहिर कर दी गई है कि हम चार सो पार इसलिए चाहते हैं कि हम संबिधान को समाथ कर दूसरा संबिधान लागू करना चाहते हैं ऐसा संबाव है अगर चार सो भारती जन्ता पार्टी को सीटे मिल जाती हैं जिसमें विभिन धर्म जाती संपरदाय के लोग समलित होंगे एक चुनी हुई सरकार होगी चुनी हुई सरकार को तो कोई चुनोती दे ही नहीं सकता अगर पूर बहुमत दो तिहाई बहुमत है तो संबिधान क्या कुछ भी बदल सकते हैं इस चुनी हुई सरकार में जिस संबिधान में अंसोची जाती अंसोची जन जाती के लिए 131 सीटे रिजर्व की गई हैं वो भी संब्लित हैं वो जो बाबा साथ के नाम पर उन्हें बाबा साथ ने एक संबिधान को बचाने का हतियार सम्विधान में यह दे रखा है तो अगर उन सीटों से भी जीत कर लोग बीजेपी में जाते हैं और बीजेपी कुछ भी करती है तो बुराई क्या है वो कर सकती है उसे चुनावती नहीं दी जा सकती कि निर्वाचित सरकार है निर्वाचित प्रतिनिधी उस संसोधन में या उस समिधान के बदलने में सामिल है आज देश में जोवर चस्व है भारती जंता पार्टी का उसमें से 84 अनसूचित जातियों की रिजर्ब सीटों के विरुद्ध तिर्पन अनसूचित जाती के भारती जंता पार्टी में हैं 47 अनसूचित जन जात के रिजर्ब सीटों पे 43 भारती जंता पार्टी के हैं बरतमान में भी 96 लोगसभा के सदस से भारती जंता पार्टी में जीते हुए हैं तो जो कुछ भी हो रहा है, इन सब की सहमती है, इसके अतिरिक्स 120 सांसर, इछड़े वर्ग के हैं, 34 सांसर मुस्लिम समाज के हैं, संसर में इन वर्गों के हैं, और उसके बाद भी ये सब घटनाए हो रही है, तो चुनी हुई सरकार के दोरा, चुने हुए प्रतिमिदियों के दोरा, जो भी किया जाता है, उसे चुनावती नहीं दी जा सकती, जो संसोदन, जो बदलाव किये जाएंगे, उसे दुनिया की अदालत में भी चुनावती नहीं दी जाती, दुनिया को क्या पढ़ा है भारत में, क्या हो रहा है, क्या नहीं हो रहा है, और भारत में कोई इसको स्विकार करने को तियार नहीं है, कि भारत के संविधान और लोगतंत्र में गंभीर खत्रा मड़ा रहा है, आज भी लोग जाती, धर्म, संविधाय, लालाच, पांच किलो रासन पर सरकार चुन रहे हैं, तो ये खत्रा बना ही रहेगा, ये खत्रा समाप्त हो सकता है, अगर इन रिजर्ब सीटों पर भारती जन्ता पार्टी के लोग, कांग्रेस के लोग, समाजवादी के लोग या अन्य लोग कोई जीतना नहीं चाहिए, इन रिजर्ब सीटों पर जहां पर अन्सूची जाती, अन्सूची जन्जाती के लोगों का बाहुल है, यह उन सीटों पर किसी भी पार्टी के लोगों को एक ओट नहीं देना चाहिए, केवल बहुजन समाज के कंडिडेट अगर इन रिजर्ब सीटों पर जीत जाते हैं, तो किसी की आवकात नहीं है, भारत के संबिधान को बदलने की, लोग तंत्र को बदलने की, बावा साहब ने अंतिम यह एक हथियार दे रखा है, अगर यह भी इस देश के बुद्ध जीवियों को, नेताओं को, ठेकेदारों को, अगर नहीं समझ में आता, तो इसका रखवाला अब कोई नहीं है, अब वो सब दिन देखने पड़ेंगे, जो सो दो सो साल पहले, इस देश में बहुजन समाज के साथ होता आया है, आज संविधान और लोगतंत्र खत्रे में है, इस खत्रे को केवल बहुजन समाज बना कर, बहुजन समाज के प्रतिनिधी, बहुजन समाज पाटी का नित्रत ही इसे संभाल सकता है, जै भी, नमबुद्धाय, नमस्कार.